Subscribe करें हमारे YouTube channel Sadhana gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
भाई जी नित्य लीला में प्रवेश हुए हैं, क्योंकि आज भी कल्याण पत्रिका में देखो उसमें लिखा होता आदि संपादक नित्य लीलालीन भाई श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार जी। और सेठ जी के नाम से क्या लिखा होता है?
ब्रह्मलीन।
ब्रह्मलीन सेठ श्री जयदयाल गोंदका जी। एक ब्रह्मलीन हुए, एक लीलालीन हुए, दोनों में क्या अंतर है? जबकि उनको साक्षात साकार रूप में भगवान के दर्शन हुए, फिर भी ब्रह्मलीन क्यों हुए? तो पहले तो आप दोनों में अंतर बताएंगे, नित्य लीलालीन क्या है और ब्रह्मलीन क्या है, इस पे थोड़ा बताएंगे। और फिर सेठ जी जब सा, साकार रूप में उनको भगवान के दर्शन हुए तो ब्रह्मलीन क्यों हो गए? बड़ा अच्छा प्रश्न, आपके प्रश्न का हम स्वागत करते हैं, क्लैपिंग भी कर रहा हूं आपके प्रश्न के लिए। हम्म।
वैसे तो इसकी चर्चा पहले भी हो ही चुकी है, ब्रह्मलीन और लीलालीन में।
लेकिन वो नए होंगे, सब जुड़े होंगे,
हाँ जी जी। तो जो ब्रह्मलीन होते हैं वो ठाकुर जी से एकत्व को प्राप्त कर जाते हैं।
चाहे वो निराकार चाहे साकार और ब्रह्मलीन दोनों को इक्वल होता है।
जी, इक्वल होता है सयुज्य, जैसा कि उसका आया है वर्णन शिशुपाल का।
हम्म।
जब शिशुपाल को चक्र से ठाकुर जब सिर उड़ा दिए तो ठाकुर जी के चरणों में लीन हो गया।
देखिए यहां पर थोड़ा मैं टोकूंगा आपको,
जी जी बिल्कुल।
वो जो चरणों में लीन हो इसका अर्थ नहीं कि लीन हुए, उनको मुक्ति मिली है। वो भगवान के प्रेमी थे, पार्षद थे, वैकुंठ में निज स्वरूप धारण करके चले गए।
जी जी।
और तो प्रत्यक्ष देखने के लिए लोगों को कि लीन हुआ है। ऐसे तो मीरा जी द्वारका देश के विग्रह में लीन हुई, क्या वो ब्रह्मलीन थोड़ी हुई?
नहीं, वो ब्रह्मलीन तो नहीं है।
हाँ, तो आप इसको थोड़ा गलत बोल गए, इसको ढंग से समझ।
हाँ जी जी जी, मैं उदाहरण में गलत हो गया। जी।
हाँ, गलत हो गया,
तो जो ली, जो लीलालीन होते हैं वो तो ठाकुर जी के लीला में लीन होते हैं, यानी उनके परिकर बन जाते हैं।
परिकर बन जाते।
ठाकुर जी की जो नित्य जो लीला चल रही है।
हाँ, प्रत्यक्ष में भले देखने में लगता कि भगवान के अंदर लीन हुए, जैसे शिशुपाल जी देखने में लगता उनके ज्योति जब सुदर्शन चक्र से उनका, तो उनकी भगवान के चरणों में लीन हुई है, लेकिन वो लीन नहीं हुई, सिर्फ दिखाया गया बाहर से, लेकिन वो जय विजय पार्षद के रूप में प्रकट हुए।
जी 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 जी। तो ये जो लीला लीन है तो ठाकुर जी को नित्य लीला जो चल रही है वृंदावन, साकेत धाम आदि, तो उनके परिकर के रूप में कोई सखिया बन जाती है, कोई नंद बाबा, यशोदा आदि के रूपों में परिणत हो जाते हैं, उसमें भाव आ जाता है।
हम्म,
और जो है ब्रह्मलीन यानी ठाकुर जी के जो चेतन स्वरूप है ठाकुर जी का अपने हों।
हम्म। सत चित आनंद, ये तीन रूप परमात्मा।
जी
सत तो है ही है, लेकिन दो विशेष बातों को, चिद और आनंद।
जी जी
चिद आनंदमय देह है तुम्हारी, तो चित और आनंद, तो आनंद है उनका प्रेम और चित्त है उनका ज्ञान।
आनंद जी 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 ज्ञान।
तो ये ज्ञानी थे।
हाँ, तो ये ज्ञानी थे, तो ज्ञान जो उनके जी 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 जी।
मैं ही विष्णु हूं, अहम ब्रह्मास्मि सोहम, इसकी उपासना की है। हाँ।
और तो ये मैं विष्णु हूँ इस भाव में रहते थे और यह भी आया है भले ही न भी हो, ये मैं विष्णु हूँ इस भाव की भले उपासना न भी करें तब भी वो व्यक्ति ब्रह्मलीन हो सकता है।
हाँ।
जैसा कि ठाकुर कपिल जी कहते दीयमानम न गृह्णन्त बिना मत सेवनम जना।
गिणयंती।
क्या तो पांच प्रकार की मुक्तियां हैं। ठाकुर जी जब साकार रूप में भी आते हैं भक्तों के सामने तो कहते मुक्तियां पहले देते हैं, पहले तो भोगों में लगाते हैं,
हम्म हम्म। पहले भोग देते हैं, यदि कोई भोगों में नहीं फंसता फिर उसको मुक्ति देते हैं, यदि कोई मुक्ति में नहीं फंसता फिर उसको अपना प्रेम देते हैं।
मुक्ति देते जी।
और मुक्ति भी पांच प्रकार की है।
और उसमें जो सायुज्य मुक्ति है वो ब्रह्मलीन, वही कैवल्य मोक्ष है जिसमें एकत्व हो जाते हैं।
आ, वही कैवल्य मोक्ष है। हम्म, ऐसे सारूप्य मुक्ति वो अलग ढंग की है, सालोक्य मुक्ति, साष्टि मुक्ति, ऐसे एक सायुज्य मुक्ति।
जी जी समीप जी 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 जी
तो उन्होंने सायुज्य प्राप्त किए।
जी
हाँ, तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा बताएंगे।
जी। तो भाई ये जयदयाल गोयन्दका जी इसी भाव में, जैसे कि महाराज जी बता ही रहे, मैं विष्णु हूँ इस भाव में रहते थे वो, अहम ब्रह्मास्मि इस भाव में, लेकिन वो ऐश्वर्य भाव में रहते थे
अहम ब्रह्मास्मि, लेकिन उनके तत्व ज्ञान भी था कि भगवान निराकार साकार दोनों हैं,
जी। उनको सगुन का तत्व ज्ञान था, लेकिन वो ऐश्वर्य भाव में थे केवल, माधुर्य में उनको माधुर्य का भेद नहीं रहा।
ऐश्वर्य भाव में। मैंने राधा कृष्ण सीताराम की तरफ नहीं, लक्ष्मी नारायण, नारायण का ध्यान करते थे, बल्कि लक्ष्मी भी साथ में नहीं।
जी जी जी
उनका एक ग्रंथ है मेरा अनुभव, पुस्तक का नाम है, सेठ जी की है, श्री जयदयाल गोयन्दका जी महाराज की एक ग्रंथ है मेरा अनुभव। तो मेरा अनुभव में आपने स्वयं लिखा है, तो लक्ष्मी नारायण का ध्यान करते तो बाद में लक्ष्मी को भी हटा दिया, क्योंकि आप शुद्ध ज्ञान में चले गए और केवल नारायण। और कहते थे जब मैं लक्ष्मी का ध्यान करता था तो मेरे मन में विकार आ जाता था, है ना, हाँ विकार आ जाता, मतलब स्त्री का ध्यान होने जाता है, क्योंकि जब उनके अंगों को ध्यान करता तो पत्नी का ध्यान हो जाता।
जी, उसे मना किया गया है।
फिर कहते मैंने बाद में सोचा कि नहीं, मुझको रूप देखना ही नहीं है, मुझको केवल चरणों का ध्यान करना। तो मैं लक्ष्मी के चरणों का ध्यान करता तो मैं देखता चरणों से भी तो स्त्री का ध्यान होने लग जाता, है ना। ये, ये यहाँ तक कि मैं किसी आम स्त्री को देखता तो उनके चरणों को देखता, ऊपर नहीं देखता, मेरे मन में विकार ना आए। कहता जब चरणों को देखता था मेरे मन में आता कि गोरी है कि काली है, चरणों से पता चल जाता, तो फिर भी मेरे मन में विकार आता। फिर मैंने हटा ही दिया कि मेरे को करना, मेरे को अकेले नारायण का ही करना है, है ना। तो ये आप अकेले नारायण का, और उसमें आप पहले से ज्ञानी, क्योंकि आपको ज्ञानी संतों का संग प्राप्त हुआ था, तो अहम ब्रह्मास्मि का भाव तो आपका परिपक्व हो गया। गुरु कृपा जो हुई आपके ऊपर, संत कृपा हुई, अहम ब्रह्मास्मि वालों की कृपा हो गई वो उसमें। लेकिन बाद में जब ग्रंथों को पढ़ा, सब देखा तो समझा कि भगवान साकार भी है, तो साकार में आ तो गए, लेकिन उस समय भी यही मानते थे कि भगवान निराकार भी है, साकार भी है, लेकिन आत्मा उन्हीं का रूप है, उन्हीं में लीन हो जाती है, और अहम ब्रह्मास्मि के भाव से भावित ही रहे हैं।
और उन्हीं के शिष्य भाई जी, भाई जी भी यही साधना करते थे सेठ जी वाली। लेकिन देव ऋषि नारद जी का ग्रंथ पढ़ लिया, चौरासी सूत्र प्रेम के, उनको लगन लगी प्रेम भी भगवान करते हैं। और जयदयाल गोंदकर जी कहते हैं प्रेम नहीं करते हो, दया करते हैं, कृपा करते हैं। लेकिन जब जब पढ़ा भाई जी ने देव ऋषि नारद जी के चौरासी सूत्र प्रेम पर, और उसमें कहा यथा गोपी का नाम, गोपियों की तरह हम प्रेम कर सकते हैं भगवान से, तो भाई जी के लगन लग गई और देव ऋषि नारद जी के प्रति और लगन लग गई कि ये तो प्रेमी है। जो स्वयं कहते हैं गोपियों की तरह प्रेम करो, इसका मतलब स्वयं इनका गोपी भाव है। और फिर बाद में लगा ही पता नहीं मार्ग संप्रदाय से कि गोपी ही है नारद जी। तो उसमें मुग्धादि सखी का रूप धारण करके निकुंज में आपका प्रवेश है और नारद जी के रूप में बाहर भी पोस्टमैन बने। <laughs> तो दोनों दो दो काम करें इकट्ठी। तब उनके लगन लगी, तब उनको हुआ। फिर देवऋषि नारद जी के जहां जहां चरित्र भाई जी ने खूब ढूंढे, तो देवऋषि नारद जी के प्रति इतनी आसक्ति हो गई कि यही मुझको रास्ता दिखा सकते हैं प्रेम का। तब देवऋषि नारद जी और अंगिरा ऋषि इनके सामने प्रकट हुए और पूरे रहस्य खोल के बताए निकुंज उपासना क्या है। और भाई जी फिर लगे अंदर निकुंज उपासना करने। फिर तो सब ग्रंथों को खोजा, जो वैष्णव संप्रदाय के गौड़िया ग्रंथ हैं और अपना महावाणी जी हैं, इन सब ग्रंथों को खोजा प्रेम को करते करते फिर कहाँ तक पहुंच गए। और फिर उसके बाद पूज्य श्री राधा बाबा, ये भी ज्ञान मार्गी थे, निराकार भगवान को माने, सोहमस्मि इतिवृत्ति अखंड इस रूप में थे। तो सेठ जी ने बताया कि ठीक है, आपके साधना बिल्कुल ठीक, ये साधना मुक्ति का रास्ता है, लेकिन भगवान साकार भी होते हैं, लेकिन नहीं माने, शास्त्र चलता रहा। अंत में भाई जी से सन 1936 में भाई जी से मिलन हुआ, तब भाई जी ने अपनी कृपा से इनको वो तत्व ज्ञान दे दिया, बोल कर नहीं दिया, स्पर्श करके छू करके उनको पूरा प्रेम का ज्ञान दे दिया, तत्व दिखा दिया। प्रेम का तत्व क्या है, क्योंकि वो तत्वदर्शी संत थे, तो प्रेम का पूरा तत्व समझा दिया। फिर वो भी निराकार छोड़ करके साकार में आ गए। पहले महामंत्र जपा, महामंत्र की कृपा से भगवान श्री कृष्ण के साक्षात दर्शन हुए, उनसे प्रेम हुआ। उसके बाद गोपी भाव की प्राप्ति हुई। उसके बाद फिर आगे बढ़े तो राधा कृष्ण युगल नाम जप किया, युगल नाम की कृपा से सखी भाव की प्राप्ति हुई। फिर और आगे बढ़े तो राधा नाम मिला, राधा नाम की कृपा से महाभाव में प्रतिष्ठा हो गई। इस प्रकार आप पीढ़ी दर पीढ़ी चले, महामंत्र की कृपा से युगल मंत्र, युगल मंत्र की कृपा से राधा नाम। और ये राधा नाम किसी व्यक्ति ने नहीं दिया था, ये युगल नाम किसी व्यक्ति ने नहीं दिया था।
ये भीतर ही दीक्षा होती चली गई, भीतर ही दीक्षा होती चली गई और अंत में महाभाव में प्रतिष्ठित हो गए। लेकिन सेठ जी को ऐसा संग नहीं मिला था, किसी प्रेमी महापुरुष का संग नहीं मिला था। जिनका संग मिला था वो सब ज्ञान मार्गी थे, इसलिए इनको तत्व ज्ञान हुआ, लेकिन ज्ञान मार्ग का वह प्रेम मार्ग का तत्व ज्ञान नहीं। बाद में इनको ग्रंथों से पढ़ा प्रेम तत्व के बारे में भी, लेकिन उस समय से प्रतिष्ठित हो गए थे। और जो जहां पर प्रतिष्ठित हो जाता है वहां से उनको उनका बड़ा ही हिला सकता है और कोई नहीं हिला सकता, अपने आप नहीं हिल सकते। वो बड़ा कोई मिला नहीं। यद्यपि उनसे बड़े हो चुके थे पूज्य श्री राधे बाबा और पूज्य श्री भाई हनुमान प्रसाद पोदार जी, लेकिन ये दोनों उनके शिष्य थे, इसलिए वो मर्यादा में बंद रहे कि हम शिष्य, हम गुरु को नहीं कह सकते कि आप छोटे हैं और आप और आगे बढ़िए। तो उन्होंने चर्चा गुरु से नहीं की और दोनों गुरु शिष्य ही अपना भाई जी और राधे बाबा उस प्रेम राज्य में छाते रहे और
वो संकल्प शक्ति से नहीं ऐसा प्रयत्न।
संकल्प कर सकते, कर सकते थे, लेकिन भाई जी कहते हैं मेरे भगवान है, सेठ जी मेरे भगवान है, मैं सेठ जी से उल्टा संकल्प भी नहीं कर सकता। जो वो तो संन्यास लेना चाहते थे भाई जी, लेकिन सेठ जी ने कहा संन्यास नहीं लेंगे, नहीं लिया, सारी तैयारियां करी कराई रह गई, नहीं किया। क्यों? उनमें सेठ जी भी इस बात को जानते थे, भाई जी की बहुत बड़ी कमजोरी थी और इस बात को सेठ जी जानते थे, क्या ये मुझसे इतना भी अलग नहीं जा सकते, संन्यास लेना चाहते। उनके कई पत्र हमने स्वयं पत्र पढ़े भाई जी के, जिसमें कहते हैं कि मुझको आंखें खुली रहती लेकिन दिखना बंद हो जाता है, मुझको सिर्फ राधा कृष्ण दिखते हैं लीला, और मैं अब संपादक का कार्य नहीं कर पाऊंगा और मेरी समाधि लग जाती है और मेरा मन प्रकृति स्थित नहीं हो पाता, मैंने होश नहीं मुझको रहती, ऐसी स्थिति में मैं कैसे करेक्शन कर पाऊंगा, इसलिए आप मुझको इस सेवा से कर दें और मैं एकांत में कहीं पड़ा रहूंगा, एकांत में गुफा में।
जब हम गए थे गोरखपुर
मैंने उस समाधि में जा चुके, प्रेम समाधि, भाव समाधि जिसको हम कहते हैं, मतलब सखी भाव धारण करके लीला में प्रवेश जीते जी हो गया, प्रकृतिस्थ हो नहीं पाते थे। तो सेठ जी पत्र पढ़ते, वो पत्र मैंने भी पढ़े, सब छप चुके हो। तो भाई जी एक अलौकिक विभूति उनका लिखा, उनका जो चरित्र है उसको आप पढ़िए, तो पत्र उनके हाथों से, सेठ जी के हाथों के लिखे पत्र हैं, उसमें बाबा के हाथों के लिखे पत्र हैं, एज it is press मनुष्य छपवा दिए गए, जो कहते हो वो करके क्या बोलते हैं उसको, स्कैन करके, जो कहते हो उन्हीं की हैंड राइटिंग में। तो पत्र सब हमने पढ़े, तो उसमें सेठ जी ने आज्ञा नहीं दी। और सेठ जी को पता है कि ये गीता प्रेस छोड़कर एकांत में हरिद्वार में गंगा किनारे एकांत गुफा में पड़े रहना चाहते हैं, क्योंकि इनकी भाव समाधि में।
लेकिन ये मेरे आज्ञा के बिना नहीं जा सकते। और मुझको इस समय गीता प्रेस में भक्ति का प्रचार करने के लिए, धर्म का प्रचार करने के लिए, सनातन धर्म के ग्रंथ जो विरोधियों ने फूक डाले और उनमें कुछ गलत सलत बातें लिख करके भ्रष्ट कर दिया ग्रंथों को, तो उनको काट छांट करके उनकी, उनको करेक्शन करना था, उनमें से गलतियां हटानी थी, जो गलत बातें लोगों ने हमारे ग्रंथों में डाली उनका शुद्धिकरण होना था। और ये स्वयं भगवान नारायण ने प्रकट होकर के जयदयाल गोयन्दका जी को आज्ञा दी थी इन ग्रंथों का शुद्धिकरण करना। तो उसमें भाई जी उनका सहयोग देते, पूज्य श्री राधे बाबा सहयोग देने वाले, शांतनु बिहारी द्विवेदी, अपना चिम्मीलाल गोस्वामी जी और मुनीलाल जी और स्वामी राम सुखदास जी, सब बड़ी बड़ी हस्तियां इकट्ठी भगवान के विधान से हो गई। और ये सब पढ़े लिखे विद्वान लोग थे। इनके द्वारा गीता प्रेस में हिंदू सनातन धर्म के ग्रंथों का पुनरुद्धार होगा, उसमें जो अशुद्धियां आ गई उनको, उनकी छटाई होगी, जो विरोधियों ने उसमें गलत बातें डाल दी उनका विरोध। और स्वयं देव ऋषि नारद जी, अंगिरा ऋषि आकर और सनकादिक ऋषि आकर स्वयं श्री कृष्ण बीच बीच में गाइड करते थे, यहाँ ये गलती, यहाँ ये गलती, और फिर उन ग्रंथों को पूरी दुनिया में पहुंचा देना, जिससे कि सनातन धर्म के ग्रंथ आने वाला जो महाविध्वंस आएगा कभी भी और उसमें ग्रंथ रह जाए, तो पूरे दुनिया में ग्रंथों का प्रचार प्रसार भगवान ने करा दिया है। तो मैं कहना चाहूंगा सेठ जी से उल्टा वो संकल्प ले नहीं सकते थे। ये दोनों महापुरुषों का नियम था। वो चाहते एक संकल्प करके सेठ जी को प्रेम में प्रतिष्ठा कर सकते, लेकिन कहते नहीं, हम गुरु के ऊपर नहीं, हम वो आज्ञा करेंगे, हम कुछ कर सकते हैं, हम गुरु के ऊपर कृपा करेंगे, हम उनके ऊपर दया करेंगे। तो इतनी दीनता थी कि उन्होंने हमको अध्यात्म राज्य में, क्योंकि पहली बार जब चतुर्भुज रूप का दर्शन हुआ भाई श्री हनुमान प्रसाद पोदार जी को जसीडीह में, तो उस समय कोई नारायण नहीं आए थे दर्शन देने, स्वयं सेठ जी चतुर्भुज रूप में प्रकट हो गए, क्योंकि वो स्वयं ही मैं नारायण हूं इस भाव में प्रतिष्ठित थे, माया के काल के उस पार जा चुके थे, जिसको चाहे वो अपना चतुर्भुज रूप प्रकट करके दर्शन दे देते थे। तो सेठ जी के चरणों में गिर पड़े लोग। उस समय अकेले नहीं थे भाई जी, पंद्रह सोलह लोग उनके नाम भी लिखे हैं, वो उनके साथ थे।
पंद्रह सोलह
सब लोगों को दिख रहे हैं सेठ जी हैं और भाई जी को दिख रहे चतुर्भुज रूप में। भाई जी चरणों में पड़ गए भगवान नारायण के। लोगों ने सोचा कि सेठ जी के चरणों में पड़े, वहीं भाव समाधि लगी, होश ही नहीं रहा। तब आदमी उठा करके कमरे तक लाए। तो सेठ जी अहम ब्रह्मास्मि इस रूप में प्रतिष्ठित है, मैं वो किसी का भी रूप धारण कर लेते थे, क्योंकि जब अहम ब्रह्मास्मि सब तो ब्रह्म रूप हैं, सब तो ब्रह्म रूप हैं, वो कुछ भी रूप धारण कर सकते, ऐसे विचित्र उनकी स्थिति हो चुकी थी। तो जो भाई जी जाना चाहते थे गीता प्रेस छोड़ करके एकांत में साधना करने के लिए, प्रेम का रस आस्वादन करने के लिए, तो उस समय सेठ जी ने कहा कि नहीं, आपको दर्शन करने ना कोई बात नहीं, हो जाएंगे, मैं करा दूंगा, लेकिन कहीं जाने की ये तब है जब इनको प्रेम प्राप्त नहीं हुआ था, केवल अभी दर्शन भी साक्षात नहीं हुए थे। हाँ, ध्यान में सीताराम के बनवासी भेष के दर्शन तो हो चुके थे बंबई में जब आप थे, तो ये ध्यान में तो हो चुके थे कि प्रत्यक्ष में अभी तक भगवान के दर्शन नहीं। और इनको छटपटी लगी थी भगवान के दर्शनों, और इधर गीता प्रेस में काम इतने थे, पत्रिका कल्याण पत्रिका किताबों ये छपनी अपने सनातन धर्म की। तो उस समय इनको वैराग्य होगा, सब छोड़ करके हरिद्वार गंगा किनारे जाऊंगा, किसने पहले भगवत प्राप्ति बाद में करूंगा सब काम। सेठ जी कहते हैं हो जाएगी भगवत प्राप्ति भी, क्योंकि उनको तो हाथ में था चुटकी में दर्शन कराने, कहता हो जाएगी आप ये काम करो। लेकिन जब नहीं लगा, उनके पत्र पढ़िए भाई जी के हाथों को लेके सेठ जी को गए पत्र, सब चप चुप चुके हैं वो भाई जी एक अलौकिक विभूति नाम के ग्रंथ में, तो उसमें बिल्कुल स्पष्ट कह रहे कि मैं इस लायक रहा ही नहीं, छटपटी इतने। अब देखिए वहां फिर जयदयाल गोयन्दका जी कहते हैं आओ फिर मेरे पास, मैं कराता हूं दर्शन। फिर उन्होंने चतुर्भुज रूप प्रकट होकर दर्शन दिए। उसके बाद फिर उन्होंने और ग्रंथ पढ़े, लगा पता कि और भी आगे अध्यात्म, ये मैं पूर्ण अभी नहीं हूं, आगे भी बढ़ना है मुझको, प्रेम राज्य में जाना है। फिर धीरे धीरे राधा कृष्ण की उपासना, उसके बाद राधा रानी की उपासना, उसके बाद तो महाभाव में प्रतिष्ठित हो गए भाई श्री हनुमान प्रसाद पोद्दार। वो चाहते सेठ जी को कर सकते थे, लेकिन ना, गुरु के ऊपर कृपा थोड़ी करनी है। हाँ, गुरु जी यदि स्वयं कह दें तो अलग बात है। तो भाई जी भी तो वो पावरफुल थे, जिसको भी चाहे उसी को प्रेम प्राप्त करा सकते थे, लेकिन सेठ जी को नहीं कराया। कारण क्या कि वो गुरु है।